सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है हमारे YouTube channel पर। तो आज हम आपके लिए एक मजेदार वीडियो लेके आए हैं जो इंफॉर्मेशन से भरी है, इसलिए आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक कर दें और वीडियो को पूरा देखें, क्योंकि बहुत सारी जानकारी आपको इस वीडियो के अंत तक मिलेगी। तो चलिए साथ मिलकर ये वीडियो देखते हैं, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल का बटन जरूर प्रेस कर दें। जय हिंद, जय Bharat.
सबसे पहली बात जी हम करेंगे प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब की। जी हाँ, प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब जो है वो आजकल कतर के विजिट पर हैं और वहाँ पे यूएन की कॉन्फ्रेंस चल रही है और मुझे उम्मीद है कि वहाँ जाकर, वैसे हल्की फुल्की उम्मीद रखनी चाहिए, तो मुझे हल्की फुल्की सी उम्मीद है कि शहबाज शरीफ साहब जो है यूएन कॉन्फ्रेंस कतर में जाकर जो है वो कश्मीर कश्मीर या भारत भारत के बजाय जो है पाकिस्तान पाकिस्तान का नारा लगाएंगे और पाकिस्तान के लिए बताएंगे कि पाकिस्तान की इकोनॉमी की क्या कंडीशन है और पाकिस्तान में किस चीज़ की ज़रूरत है और किस तरह से हम पाकिस्तान को बेहतर बना सकते हैं। शायद वो उस पर बात कर लें, हो सकता है कर ही जाएं, इसलिए कि अब तो जो लोग डिक्टेशन बना के देते हैं, जो उनको पर्चियां देते हैं या किसी भी प्राइम मिनिस्टर को बताते हैं कि आपने जाकर वहां पे ये बात करनी है, अपनी तरफ से कुछ नहीं कहना, तो उन लोगों को भी शायद अभी अंदाजा हो गया है कि हमारी इकोनॉमी जो है उसकी क्या हालत हो गई है। बल्कि इकोनॉमी की हालत क्या, इकोनॉमी रही नहीं, इकोनॉमी तो कब की, आप समझ रहे हैं ना। तो फिर अब मतलब अब कुछ तो मतलब इकोनॉमी को वापस कैसे बुलाएं, इकोनॉमी को कैसे लेकर आएं, कैसे संभालें, कैसे ठीक करें, ये सारी बातें और ये सारी दुआएं जो है वो उनसे सीखकर और पढ़कर आनी चाहिए, क्योंकि कतर में हो सकता है कि कोई ऐसा मिल जाए जो उनको कोई इस किस्म की जादू की छड़ी दे दे या कोई ऐसा नुस्खा बता दे, कोई ऐसी मेडिसिन बता दे जिससे पाकिस्तान की इकोनॉमी की ताल जो ताकत है वो वापस आ सके, जो हालत है वो बेहतर हो सके। क्योंकि आईएमएफ वाले जो हैं आ, वो तो जी अभी तक पैसे नहीं दे रहे हैं, उन्होंने अजीब चंगा मजाक बना के रखा हुआ है। कभी कहते हैं जी ब- बजट कम करो अपनी फौज का, कभी कहते हैं जी अपने जो अमीर लोग हैं उनसे टैक्स लो, कभी कहते हैं गरीबों के ऊपर बोझ ना डालो, कभी कहते हैं जी इतनी बड़ी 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 गाड़ियां क्यों ये लोग चलाते हैं वो ना चलाएं। मतलब कमाल किया हुआ है। यानी वो ये चाहते हैं कि पाकिस्तान में अमीर और गरीब एक जैसे हो जाएं, तो ऐसा तो जी पाकिस्तान में पॉसिबल है नहीं। लेकिन हाँ ये जरूर है कि मेरा ख्याल है कि इस वक्त इसहाक डार साहब और दूसरी पॉलिटिकल पार्टीज और सब लोग मिलकर और एस्टेब्लिशमेंट में भी बात आपको मालूम है ना, बड़े बड़े मगरमच्छ, सॉरी नहीं मगरमच्छ नहीं, क्या बोलेंगे उनको, बड़े बड़े लोग बैठे हैं ना, आ, जी हाँ जी हाँ, एस्टेब्लिशमेंट में भी आ, ये एडिट कर देना। अच्छा तो आ, वो लोग जो है आ, वो तो यही कहेंगे ना कि जी आ, पैसे लेने के कोई तरीका सोच रहे होंगे कि आखिर ऐसा हम क्या करें जिससे कि हम इन लोगों से पैसे ले सकें आईएमएफ वालों से। लेकिन ना कोई बड़ी बात नहीं है, अभी पाकिस्तान में हमारे पास जो है वो फंड्स वगैरह नहीं है, हमारे पास डॉलर जो है वो ना होने के बराबर रह गए। मगर हमें कोई टेंशन नहीं है, क्योंकि अगर हमें टेंशन होती, आप सोचिए अगर पाकिस्तानियों को टेंशन होती तो क्या वो ये हरकतें कर रहे होते जो मैं भी आपको दिखाने जा रही हूँ। और साथ साथ गौर से सुनिएगा, ये किसी शादी की वीडियो है।
तकरीबन एक घंटा हो चुका है ये नोट जो है वो गिर रहे हैं।
मैंने जी नोट भी गिराए हैं, मोबाइल भी फेंके हैं, सोने के सिक्के भी फेंके हैं।
सुबह एक वो जहाज़ भी आया हुआ था जिससे वो शादी मुबारक के जो है पफलेट वगैरह गिराए गए हैं और फूलों की पत्तियां निछावर की गई हैं, पैसे गिराए गए हैं। वैसे उनके लिए एक डायमंड का जो है नेकलेस जी वो रेडी करवाया है।
बंदे जौहराबाद बंदे इत्थै आए न, गुजरांवाला गुजरात साइड बड़े बड़े दूरों आए बंदे।
बताइएगा मतलब आपने यहाँ पे मोबाइल फोन गिराए हैं, सूट गिराए हैं, क्या कहेंगे?
जी ये हमारे दोस्त की शादी है तो हमारी बहुत ख्वाहिश थी कि हम कोई डिफरेंट काम करें, तो हमने फ़ोन वगैरह और कपड़े वगैरह अच्छे नए नए ब्रांड के कपड़े गिरवाए हैं और हमारा आगे भी प्लान है मैरिज हॉल के बाहर जाके।
जी आपने देखा, ये जी पंजाब का शहर है मंडी बहाउद्दीन, और वहां पे कोई बिजनेस कम्युनिटी के साहब हैं, उनके यहाँ शादी थी और उन्होंने इस तरह से जी सोने के सिक्के भी फेंके, नोट भी फेंके, सूट भी फेंके और मोबाइल भी फेंके। खैर मोबाइल फेंकते वक्त अगर मुझे बता देते तो मैं भी एक दो तो कैच कर ही लेती, लेकिन खैर कोई बात नहीं, आ, फिर कभी सही, आ, हो सकता है इस, इनके और भी रिलेटिव्स हों जिनकी इस किस्म की शादियां हो रही हो, तो प्लीज अगर ये वीडियो आप देख रहे हैं जिन्होंने ये सारी चीजें जो है लुटाई हैं शादी में, तो प्लीज हमें जो है ना वो बताना मत भूलिएगा। लेकिन आ, मुझे डर ये है कि कहीं ये वीडियो आईएमएफ वाले ना देख ले, वो कहेंगे लो जी हमसे कह रहे हैं कि वन बिलियन जो है डॉलर हमें दे दो, और खुद का हाल ये है कि कहीं मोबाइल लुटाए जा रहे हैं तो कहीं नोट फेंके जा रहे हैं, कहीं बरसात हो रही है नोटों की। ये किस किस्म के लोग हैं? मतलब हमारी तो बात वही है कि जी हम लोग दिल में तो आते हैं, समझ में नहीं आते। लेकिन खैर आ, हम चलते हैं आगे और हम आपको बात कर रहे थे भला किसकी, जी हाँ हमारे और आप सबके फेवरेट एंटरटेनर बिल्कुल इमरान खान साहब की। इमरान खान साहब जी सुबह संडे मैंने सोचा चलो जी जरा पकौड़े वकौड़े बनाएंगे, आराम से बैठ के पकौड़े चाय के साथ जो है वो मैं टीवी देखूंगी और कोई पिक्चर विक्चर देख लूंगी, कोई नई पुरानी कोई तो आई होगी ना। तो अभी यही सोच कर बैठी थी और अभी चाय मैंने बनने के लिए रखी थी और बेसन लेके मैंने पकौड़ों का जो है वो तैयारी कर रही थी कि पता चला कि जी जमान पार्क यानी कि इमरान खान साहब का घर है जहाँ पे जमान पार्क में, आ, जी जमान पार्क के सामने घर है, ऐसा नहीं कि खान साहब वहाँ टेंट लगा के रहते हैं पार्क में, आ, आप लोग भी ना कुछ भी समझ लेते हैं। तो जी जमान पार्क उस जगह का नाम है, आ, कभी आप लोग समझे कि शायद खान साहब बिल्डिंग में नहीं रहते, खान साहब वहां पे टेंट लगाया हुआ खान साहब ने पार्क के अंदर, नहीं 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 जी ऐसी कोई बात नहीं। हाँ तो मैं ये बता रही थी कि फजूल की बातों में आप लोग मुझे यहाँ वहां मत लेके जाया करें, गौर से सुने मैं क्या कह रही हूँ और बड़ी सीरियस न्यूज दे रही हूँ। तो मुझे समझ नहीं आती लोग मुझे ये क्यों लिखते हैं कि वो आप न्यूज बताती हैं तो हमें बड़ी हंसी आती है। मतलब इतनी मैं आपको सीरियस बात बता रही हूँ एक आदमी बेचारा सेवेंटी से ऊपर उसकी एज है, बुजुर्ग आदमी इमरान खान, उनको अरेस्ट करने के लिए जी पुलिस पहुंच गई वहां पे, ठीक है। अब पुलिस जमान पार्क इमरान खान साहब के घर चली गई लेने के लिए इमरान खान साहब को, लेकिन आप तो जानते ही हैं कि जी इमरान खान को अरेस्ट करना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन है। तो बिल्कुल यही हुआ जी, कई घंटे तक पुलिस वाले जो है ना वो बाहर गाना गाते रहे, चल मेरे भाई चल चल मेरे भाई तेरे हाथ जोड़ता हूँ, हाथ जोड़ता हूँ तेरे पाँव पड़ता हूँ, चल मेरे भाई। तो बिल्कुल बिल्कुल उन्होंने इमरान खान साहब ने बिल्कुल वही रिप्लाई दिया जो बच्चन साहब ने किया था, अबे चल हट इधर से। जी हाँ, बिल्कुल ऐसा ही हुआ। और कई घंटे की इस किस्म की नौटंकी और तमाशे के बाद और जो है वो आ, पुलिस जो थी यानी कि वो वापस आ गई इस्लामाबाद पुलिस। और क्या से जी शिबली फराज साहब जो कि इमरान खान साहब के आ, पार्टी के मेंबर भी हैं और एक ज़माने में जब खान साहब की गवर्नमेंट थी तो वहाँ पे मिनिस्टर भी रह चुके हैं। तो आप तो जानते ही हैं कि हमारे जितने पॉलिटिशियन जो भी प्राइम मिनिस्टर बन जाते हैं अपने सब आगे पीछे चमचे और चमचे प्लेट सब लोगों को वो मतलब मिनिस्टर बना देते हैं। तो जी बिल्कुल ये भी मिनिस्टर थे और इन्होंने जाके पुलिस से जो है वो पेपर साइन कर दिया और कहा जी खान साहब तो घर पे ही नहीं है, खान साहब तो सुबह के प्याज लेने निकले हुए अभी तक वापस नहीं आए। उन्होंने कहा था कि जहां पे सस्ती प्याज मिलेगी मैं वहीं से खरीदूंगा, तो अब पता नहीं कहाँ से कहाँ निकल गए, अभी तक घर नहीं आए। तो खैर पुलिस वहां खड़ी रही खड़ी रही खड़ी रही खड़ी रही और उसके बाद कुछ भी नहीं हुआ जी। और वही तमाशा जो हमेशा होता है कि पुलिस जो है वो वापस आ गई। और हुआ ये कि उसके बाद पता लगा कि खान साहब तो अंदर, अंदर कोई इवेंट कर रहे थे, यानी कि जमान पार्क उनके घर के अंदर जो लॉन है वहां पर खान साहब ने एक भाषण देने का प्रोग्राम रखा हुआ था और वहां पे उन्होंने सबकी बड़ी तारीफें की और कहा कि जी जो लोग आए हैं वो बिल्कुल हमारी मदद के लिए आए हैं, मैं उन्हें बड़ा अप्रिशिएट करता हूँ और जी वाह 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 वाह। तो वो वाह वाह प्रोडक्शन के साथ साथ खान साहब ने ये भी कहा कि जी इंडियन मीडिया जो है वो पाकिस्तान को जलील कर रहा है। जी एग्जैक्टली यही वर्ड खान साहब ने इस्तेमाल किया कि जी इंडियन मीडिया पाकिस्तान को जलील कर रहा है। लेकिन खान साहब इंडियन मीडिया को मसाला भी तो आप ही दे रहे हैं ना, मतलब वो ऐसे तो जलील कर नहीं सकता जब तक कि आपके पास से कोई शोशा ना निकले। तो बिल्कुल ऐसा ही हो रहा है। और उसके बाद खान साहब ने कहा देखिए जी देखिए वो हमारा इतना मजाक उड़ा रहे हैं और जो प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ है वो जगह जगह जाके पैसे मांगते हैं और कोई देता नहीं। तो खान साहब जब आप निकला करते थे अपने प्राइवेट जेट में, चाहे आपने सऊदी क्राउन प्रिंस जो मोहम्मद बिन सलमान है उनसे भी जो है वो जहाज उधार उधार लिया था। वैसे ये पहली बार देखा देख रही हूँ मैं कि लोग जहाज भी उधार ले लेते हैं, आ, वैसे आइडिया अच्छा है। तो उसमें जब आप जाया करते थे कभी अमेरिका और कभी किसी और कंट्री में, तो वहां पे क्या आप पैसे वापस करने जाते थे जो आईएमएफ से या वर्ल्ड बैंक से लिए थे? वो आप भी तो मांगने ही जाते थे।
तो फिर ऐसी क्या बात होगी? पाकिस्तान जब से बना है 1947 से लेके अभी तक जितने भी प्राइम मिनिस्टर्स आए हैं, जितने भी लोग आए हैं, सब पैसा मांगने के लिए गए हैं, मतलब मांगने के लिए जाते रहते हैं, देने के लिए तो अभी तक मैंने सुना नहीं कि कोई गया हो। अगर अगर वाकई में हिस्ट्री में कोई ऐसा भी प्राइम मिनिस्टर निकला हो या गुजरा हो या आया हो या गया हो जिसने के पैसा वापस करने के लिए जो है वो किसी कंट्री में गया हो कि जी आपके ये जहाज भर के मैं पैसे वापस लेने आया हूँ, अगर ऐसा कोई है तो प्लीज मुझे जरूर बता दिएगा, इसलिए कि मेरी हिस्ट्री, ज्योग्राफी, मैथ्स सभी कुछ खराब है, तो मैं थोड़ा सा अपने आप को अपडेट कर लूंगी। मगर खैर बात हो रही थी इमरान खान साहब की, तो जी इमरान खान साहब ने जो है कहा कि देखो जी तोशा खाना के लिए जो है वो मुझे बार बार कहा जा रहा है कि मुझे अरेस्ट करेंगे, और अगर मुझे अरेस्ट करना है, यानी अगर आपने मुझे तोशा खाना केस के लिए बुलाना ही है, तो फिर ऐसा कीजिए कि उस जो मतलब कोर्ट जो सुनवाई करेगी वहां पे जो केस चलेगा वो पब्लिक कर दीजिए। मतलब पब्लिक के पास तो पहले ही टाइम नहीं है खान साहब, जाहिर इतनी महंगाई हो गई है, आपके टाइम पे भी थी और अभी उससे भी ज्यादा है, और पब्लिक जो है वो बेचारी अपने बच्चे पाले, अपना खाना पीने का करे, यूटिलिटी बिल्स दे, या बैठ के आपके केसेस सुनती रहे जो कि इतने ज्यादा हैं कि एक के बाद एक बहुत केसेस आपके ऊपर बने, वैसे ही जैसे आपने दूसरों पे बनाए थे, अब वही कुछ आपके लिए पलट पलट कर आ रहा है। तो मेरा ख्याल है कि ऐसे टाइम पे जो है वो थोड़ी सी आइसक्रीम खा ली जाए। और बिल्कुल ये देखिए ये खान साहब आइसक्रीम लेके खड़े, दो दो आइसक्रीम है और आप लोग आइसक्रीम खाइए। तो लेकिन बात हो रही है इमरान खान की, तो हम थोड़ा सा सुन लेते हैं कि आखिर खान साहब ने कहा क्या है।
इन लोगों ने तहफ़्फ़ुज़ देना है। और या ये जो डर्टी हैरी जिसको मैं कहता हूं, ये अपने इदारे को बदनाम कर रहा है। ये एक ऐसा आदमी है जो साइकोपैथ है, ये नॉर्मल आदमी नहीं है, ये हैवान है। जिस तरह का इसने आजम स्वाति से किया कि उसको नंगा करके जब तशद्दुद कर रहे थे तो रिकॉर्ड कर रहा था और सुन रहा था। ये वो आदमी है बच्चों को पकड़ के सोशल मीडिया के बच्चों को जो इसे किया, जो शहबाज गिल से किया है, उल्टा लटका के उससे जो किया है। इन्होंने सोशल मीडिया के लोगों के ऊपर जो जुल्म किया, सहाफियों से किया, जो अरशद शरीफ से किया, अब लोगों को पकड़ पकड़ के वो जो जावेद बेचारा चौकीदार, उसको उठा के ले गए, उसको नंगा किया, उल्टा लटकाया। एक तो ये साइकोपैथ नंगा करने का इसको बड़ा शौक है, ये नॉर्मल नहीं है, इसका ज़हनी तवाजुन ठीक नहीं है। नंगा करके फिर उसको एक चरपाई के साथ बांधा, कुत्ते की तरह उसको जंजीर बांध के चरपाई के साथ तीन दिन बांधा। कौन करता अपने?
जी, ये थे इमरान खान साहब जो ये बता रहे थे कि राना सनाउल्लाह साहब के लिए बता रहे थे कि उन्होंने इमरान खान साहब की पार्टी के या लोगों को या इमरान खान के सपोर्टर्स को मतलब खान साहब ये कौन सी जबान है कि कुत्ते की तरह बांधा, मतलब अजीब अजीब बातें खान साहब कर रहे हैं और पता नहीं खान साहब को ये किसने कह दिया कि जिसको भी पकड़ के ले जाती है पुलिस उसके कपड़े उतार देती है। शायद इसी वजह से खान साहब भी घबरा रहे हैं, वरना होता तो ये है कि जी जो लीडर होता है सबसे पहले तो वो खुद को कहता है कि जी मुझे जेल में डाल दीजिए और उसके बाद फिर बाकी के फॉलोअर्स आते हैं। लेकिन खैर खान साहब की अपनी मर्जी, जो कुछ वो कह रहे हैं। मगर हमने ये भी देखा है इससे पहले चाहे वो पीपल्स पार्टी के लीडर्स हों, चाहे आसिफ अली जरदारी हों, चाहे नवाज शरीफ साहब हों पीएमएलएन के, या दूसरे कई लीडर्स अभी जेल में गए हैं और खैर कई कई दिन रहकर बाहर भी आए हैं। मगर पीटीआई के लोग जो हैं वो न जाने क्यों इतना ज़्यादा घबरा जाते हैं और बौखला जाते हैं और रोना धोना मचा देते हैं। लेकिन बहरहाल इमरान खान को ये ज़रूर याद रखना चाहिए कि आइंदा अगर कभी भी खुदा ना खास्ता, अच्छी बात मुंह से निकालना चाहिए वैसे, लेकिन कुछ भी हो सकता है, पाकिस्तान में कुछ भी पॉसिबल। अगर खुदा ना खास्ता इमरान खान साहब दोबारा से प्राइम मिनिस्टर बन जाते हैं तो उस सूरत में खान साहब आप लोगों के साथ वही मत किएगा जो आप पहले करते रहे हैं, इसलिए कि ज़मीन गोल है, दुनिया भी गोल है और चीज़ें भी पलट कर आती हैं और कर्मा भी एक चीज़ होती है, उस पर आप बिलीव करें या ना करें। खैर हम चलते हैं आगे और हम आपको ये भी बताते चलें कि जी आ, इमरान खान का कहना है सबसे बात करना चाहते हूँ, सबसे समझौता करना चाहता हूँ, लेकिन कोई बात ही नहीं कर रहा। इमरान खान साहब इस्टेब्लिशमेंट से बात करना चाहते हैं, उनका ये भी कहना है कि वो नए आर्मी चीफ से भी बात करना चाहते हैं, लेकिन उनकी बात ना कोई सुन रहा है, ना कोई बोल रहा है, ना कोई फोन उठा रहा है, ना कोई फोन कर रहा है। मगर ये बात उन्होंने बताना भूल गई शायद कि जो पिछले आर्मी चीफ थे यानी कि कमर जावेद बाजवा साहब, उनके लिए तो इमरान खान साहब कहते हैं कि जी उनका कोर्ट मार्शल हो जाना चाहिए और सारी गवर्नमेंट वही चला रहे थे और उन्होंने कमर में चाकू घोंपाए वगैरह वगैरह, और उसके बाद अब नए आर्मी चीफ से मुलाकात करना चाहते हैं। मतलब ये कि पहले खान साहब आपके साथ इतना कुछ हो गया, अब आप आगे क्या चाह रहे हैं कि आपके साथ क्या किया जाए। साथ साथ इमरान खान को सभी पहले जो है वो तालिबान खान भी कहा जाता था और तालिबान खान कहने की भी अब रीजन जो है वो लोगों को अच्छे से मालूम ही है, लेकिन किस तरह जिस तरह से इमरान खान साहब सपोर्ट करते रहे टीटीपी को और अफगान तालिबान को, वो बात भी किसी को भूली नहीं है। बल्कि यहाँ तक कहा था खान साहब ने तो कि जी हम तो यहाँ लाके बसाने वाले थे, वो तो खैर खुद ही बस गए वो। इसमें इमरान खान का ना तो कोई कमाल है और ना ही कोई लेना देना है, लेकिन अलबत्ता ये जरूर है कि खान साहब उनको सपोर्ट जरूर कर रहे थे। लगता है आर्मी चीफ मुझे अपना दुश्मन समझ रहे हैं, कोई बात करने को तैयार नहीं तो मैं क्या करूं। बिल्कुल जी खान साहब, अगर कोई बात करने को तैयार नहीं है तो आप चुप करके बैठ जाइए, उनका पीछा छोड़ दीजिए और समझ लीजिए कि फिलहाल आपकी बारी नहीं आई है। लेकिन ये ज़रूर है कि अपने लोगों को समझाइए कि मज़ीद अगर उन्होंने किसी उल्टे सीधे नारे लगाए आपके कहने से, जो कि फवाद चौधरी साहब पहले लगाते रहे और किस किस्म के नारे, और उसके बाद उनकी जो छितरौल हुई थी वो भी सबको याद है, लेकिन वो नारा मैं आपको सुनाती हूँ।
रहेंगे, तेरा बाप भी देगा, तेरा बाप भी देगा, हम छीन के लेंगे।
जी, ये थे फवाद चौधरी साहब और न जाने किसके बाप से कह रहे थे कि आज़ादी लेंगे, लेकिन उसके बाद इनके बाप पकड़ के ले गए और उसके बाद इनको सारे नाम याद करा दिए। लेकिन अब मेरा ख्याल है फवाद चौधरी साहब इस किस्म के नारे नहीं लगाएंगे, मगर वो ये ज़रूर है कि इमरान खान के साथ है और इमरान खान को फुली सपोर्ट कर रहे हैं।
उस पर बड़ी क्लियर पोजीशन थी कि हुकूमत ने गलत किया ये, और, और हुकूमत की जानिब से अब तो हुकूमत खुद मान जो उस वक्त की हुकूमत खुद कह रही है हम पे प्रेशर डलवा के काम कराया गया था। मैं सिर्फ ये जानना चाह रहा हूं कि क्या अगर कोई सियासी जमात बेंच पर बायस का इल्जाम लगाती है, उन पर इल्जाम लगाती है, तो आप।
जी, ये साहब जो बीच में बैठ के खा रहे थे और ये पीएमएलएन के मेंबर हैं और मेरा ख्याल है इनकी वीडियो मैंने सबको इसलिए दिखाई थी कि ये भी एक तरीका है टॉक शो में जाने का कि पीटीआई वाले और एंकर और कोई दूसरे लोग लड़ रहे हो तो आप आराम से बैठ के कुछ खाइए पिए और ऐश कीजिए। तो बिल्कुल पीएमएलएन के मेंबर जो है वो बिल्कुल इसी तरीके से हमें एकदम पुरसुकून नजर आ रहे थे और लग रहा था कि काफी खुशगवार मूड में है। मगर साथ साथ हम आपको ये भी बताते चलें कि जी महंगाई जो है वो तो आईएमएफ ने पैसे दे या ना दे, महंगाई जो है पाकिस्तान में हो चुकी है, हर चीज की प्राइस डबल हो गई है, लोग काफी परेशान हैं, उनकी समझ में नहीं आ रहा कि अब क्या करें और किस तरह से घर को चलाएं। इसलिए कि चाहे कोई भी चीज आप लेने के लिए जाइए, आपको पहले के मुकाबले में हर चीज जो है वो डबल प्राइस पे मिलती है। और गवर्नमेंट का यही कहना है कि जी हम कोशिश कर रहे हैं, हम सारा बोझ जो है पब्लिक पे नहीं पड़ने देंगे, लेकिन जाहिर है कि ये सुनी सुनाई बात है, इसमें असर कोई नहीं है। अब देखना यह है कि आखिर आईएमएफ जो है वो कब पैसे देगा और कब फंड जो है पाकिस्तान को मिलेंगे, जिससे कि कुछ दिन के लिए कहा जा रहा है कि और गुजारा हो जाएगा, लेकिन बहरहाल वो हम आपको बताते रहेंगे। अभी फिलहाल यही है कि इमरान खान साहब के लिए मोदी जी का भी एक प्रोग्राम, सॉरी एक पैगाम है, प्रोग्राम कह रही हूं मैं, मोदी जी का भी एक मैसेज है इमरान खान के लिए, जो कि आज बड़े परेशान थे, ना सिर्फ वो बल्कि उनके साथी भी। तो देखते हैं मोदी जी क्या कह रहे हैं।
आप लोग आप लोग रोना बंद कीजिए, मेरे तक आवाज आ रही है। आप लोग आप लोग रोना बंद कीजिए, मेरे तक आवाज आ रही है।
जी हाँ, आप लोग आप लोग रोना बंद कीजिए, मेरे तक आवाज आ रही है, ये कहना है नरेंद्र मोदी जी का। और मेरे ख्याल है इमरान खान साहब को अब रोना बंद कर देना चाहिए और ये देखना चाहिए कि आगे किस तरह से तमाम पॉलिटिकल पार्टीज मिलकर पाकिस्तान को संभाल सकती हैं, इसलिए कि इसके अलावा कोई दूसरा रास्ता नहीं है और जिस तरह से प्रॉब्लम चल रही है वो तो मौजूद ही है। लेकिन सेवेंथ को हम देखते हैं कि सात मार्च को अदालत ने कहा है कि तोशाखाना केस में इमरान खान और उनके साथ साथ बुशरा बीबी, जी हाँ, इमरान खान की इस वक्त जो मौजूदा बीवी हैं बुशरा बीबी, उनको भी अदालत ने तलब किया है और अदालत ने कहा है कि इमरान खान और बुशरा बीबी दोनों अदालत में हाजिर हों। साथ साथ फराह गोगी वही जो बड़े बड़े जहाज़ों में और बड़े बड़े महंगे हैंडबैग लेके घूमती फिरती हमें नजर आ रही थी, उनके लिए भी कहा जा रहा है कि उनको वापस पाकिस्तान बुलाया जाएगा, जो कि इस वक्त मेरे ख्याल दुबई में है, और उन्हें भी वापस बुलाएंगे और फिर देखते हैं कि किस तरह से ये केस आगे बढ़ता है। इससे पहले तो जब केस चल रहे थे इमरान खान साहब के, तो ये भी सुनने में आया था कि बहुत सारे मुर्गियां मुर्गे लेके बनी गाला में ऊपर जलाए जा रहे थे और कोई मंत्र शंतर पढ़े जा रहे थे कि कोई किसी तरीके से ये प्रॉब्लम जो है इमरान खान के सर से हट जाए। तो अब देखते हैं कि क्या करते हैं, क्योंकि जब से इमरान खान के उस पॉलिटिकल रैली में हादसा हुआ है, तकरीबन फाइव मंथ्स हो गए, तब तब से इमरान खान साहब जो है वो बनी गाला में नहीं है और वो लाहौर जमान पार्क वाले घर में ही रह रहे हैं। तो अब देखते हैं कि आखिर इमरान खान साहब बनी गाला वापस क्यों नहीं आ रहे, यानी कि वो अगर अदालत में पेशी के लिए भी आते हैं तो अदालत में बातचीत करके वो दोबारा लाहौर चले जाते हैं और लाहौर से ही वो आ, अपनी पूरी पॉलिटिकल पार्टी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को चला रहे हैं। अब देखते हैं, इंतजार करते हैं कि आखिर बनी गाला की बारी कब आएगी और बनी गाला में कुछ सन्नाटा सा है क्योंकि खान साहब मौजूद नहीं है। तो हम उम्मीद करते हैं कि जल्द ही हम देखेंगे कि वह इमरान खान साहब जो हैं वो बनी गाला भी जो है वो अपना एक चक्कर लगाएंगे, घर है आखिर उनका। मगर ये ज़रूर है कि पंजाब और केपी के के इलेक्शंस जो अनाउंस किए गए हैं प्रेसिडेंट आरिफ अलवी की तरफ से, उस पर भी एक नज़र हम रखेंगे और आपको जो है अपडेट करते रहेंगे। हम अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you.